पीसिस करेड न्यूस में अभी की खबर है रास्ट्री उद्यमिता विकास परियोजना का उद्घाटन हाले में केंड्र सिक्षा और कोशल विकास एवम उध्यमिता मंतरी धर्मेंदर प्रधान ने ओरिशा के संबलपुर में राश्टे उध्यमिता विकास पर व्योजना का उधगाटन किया इसका उदेश प्रधानमंत्री के नौकरी चाहने वालों के बजाए नौकरी प्रदाता बनाने के दृष्टिकोड के अनुरूप व्यक्तियों को व्यापक उद्यमिता प्रसिक्षड प्रदान करना है यह योजना विशेश रूप से पीम स्वानिधी योजना के लाभार्तियों के लिए तैयार की गई है यह परियोजना बाइस सप्ताह की अवधी में व्यापक उद्यमिता प्रसिक्षड प्रदान करेगी इसमें अनुभवात्मक सिक्षा के द्वारा सैध्धानतिक ज्यान को व्यवहारिक प्रदर्शन के साथ जोड़ा जाएगा यह परियोजना देश भर में नियुकताओं को बढ़ावा देने के लिए सरकार की दुड़ प्रतिबधता को रिखांकित करती है इस परियोजना को रास्ट व्यापी बल देते हुए इसे भोपाल, कानपूर, इंदौर, वरांसी, भरतपूर, शिलॉंग, सिल्चर, डिब्रुगड और गुवा हाटी सहित नौ शहरों में लौंच किया गया है चलिए अब देखते हैं आज के अभ्यास प्रशन को रास्ट्री उद्यमिता विकास परियोजना के संदर्भ में निम्नलिकित कथनों पर विचार कीजिए एक, इस परियोजना को ओडिशा के संबलपूर में लौंच किया गया है दो, या योजना विशेश रूप से पियम स्वानिधी योजना के लाभार्तियों के लिए तायार की गई है उपरियोग्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है एक एवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनो, डी न तो एक और नहीं दो इस प्रशन का उतर कमेंट बॉक्स में जरूर दे, अभी के लिए बस इतना ही शुक्रिया दियो व्यूवर्स, अपने एक्जाम की तयारी को और बहतर करने के लिए हमारे चानल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूले